जय हिंद साथियों, आज हम गोंड जनजाति के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। गोंड जनजाति एमपी जनरल स्टडी का एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। एग्जाम में यहाँ से हमेशा कुछ न कुछ क्वेश्चंस आते हैं। प्री और मेंस दोनों ही एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहले गोंड जनजाति की प्रमुख विशेषताएं देखते हैं। गोंड जनजाति में क्या क्या विशेषताएं होती है। तो गोंड जनजाति का निवास स्थान की बात करें तो ये भारत और मध्य प्रदेश दोनों ही जगह की एक बहुत महत्वपूर्ण जनजाति है, जो कि मध्य प्रदेश के साथ साथ भारत के लगभग उत्तर से दक्षिण सभी राज्यों में निवास करती हैं। इन राज्यों के नाम अगर देखें तो बिहार, झारखंड, उड़ीसा, पूर्वी महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, ये सभी राज्यों में गोंड जनजाति निवास करती है। साथ ही मध्य प्रदेश में तो निवास करती है। यह जनजाति देश की सबसे बड़ी जनजाति है, जबकि मध्य प्रदेश की दूसरी बड़ी जनजाति है। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट और जानकारी है, ये आपको हमेशा याद होना चाहिए। गोंड जनजाति मध्य प्रदेश के जिलों की अगर बात की जाए तो ये बैतूल, छिंदवाड़ा, होशंगाबाद, बालाघाट, शहडोल, मंडला, सागर आदि जिलों में निवास करती है। ठीक है, गोंड शब्द की उत्पत्ति की अगर बात करें तो तेलुगु भाषा के कौन शब्द से इसकी उत्पत्ति हुई है, जिसका अर्थ होता है पर्वत या पर्वत पर निवास करने वाले लोग। ठीक है, तो गोंड की बारे में कुछ विशेष विशेषताएं हैं और भी कुछ विशेषताएं जिनके बारे में देखते हैं। एक और बात जान लेते हैं, गोंड जनजाति मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी के दोनों किनारों पर, उत्तर दक्षिण दोनों किनारों पर जितने भी जिले पड़ते हैं, लगभग सभी जिलों में पश्चिम, पूर्व से पश्चिम तक रहते हैं। ठीक है गाइज, ये आपको क्लियर हुआ होगा। आगे देखते हैं गोंड जनजाति की विवाह पद्धतियों के बारे में। तो गोंड जनजाति में अनेक विवाह पद्धतियाँ प्रचलित है, जैसे कि दूध लोटाव विवाह पद्धति, जैसे कि पढ़ोनी, चढ़ विवाह, लमसेना विवाह आदि। दूध लोटावा पद्धति के अंतर्गत ममेरे फुफेरे भाई बहनों का विवाह होता है। पठोनी विवाह के अंतर्गत यह एक विवाह, विशेष विवाह पद्धति है, जिसमें पहले दुल्हन दूल्हे के घर जाती है, वहाँ पर कुछ वैवाहिक परंपराएं संपन्न करती है और फिर वह दोनों दुल्हन के घर आते हैं और वहाँ पर पुनः या वहाँ पर विवाह संपन्न होता है दुल्हन के घर। ठीक है, चढ़ विवाह एक सामान्य विवाह है जो कि देश में सभी जगह प्रचलित होता है। दूल्हा दुल्हन के घर जाता है और विवाह संपन्न होता है और उसे अपने घर लाता है। लमसेना विवाह जो है ये सेना विवाह है, सेना विवाह सेवा विवाह है, अर्थात इसके अंतर्गत जो है लड़का लड़की के घर जाकर अपनी सेवाएं प्रदान करता है। यह लमझना या लमसेना विवाह है। यह विवाह सभी, ये सभी विवाह पद्धतियाँ गोंड में प्रचलित है। इनके प्रमुख देवताओं की अगर बात करें तो बड़ा देव, जिन्हें सृजन करने वाले शक्ति के रूप में पूजा करते हैं। दुल्हा देव शादी विवाह के सूत्र में बांधने वाले देवता के रूप में मानते हैं। पंडा पंडिन रोग दोष का निवारण करने वाले देव। बूढ़ा देव ये इनके गोत्र <clears throat> कुल देवता के रूप में पूजा करते हैं ये। नारायण देव की बात करें तो सूर्य देवता या नारायण देवता की भी पूजा करते हैं। भिवासु आदि गोंडों के प्रमुख देवता है, गोंड जनजाति के प्रमुख देवता है। कोदो और कुटकी, कोदो और कुटकी के रूप में जाने वाला भोजन गोंडों में विशेष रूप से प्रचलित है। अर्थात ये लोग कोदो कुटकी को खाना बहुत पसंद करते हैं। अक्सर ये सुबह ब्रेकफास्ट के रूप में खाया जाता है और ये गोल चावल से बनने वाला या गोल चावल जैसे एक पदार्थ होता है जिससे कि एक अन्न होता है जिससे कि ये बनाया जाता है, खीर बनाई जाती है और भी कुछ चीज़ें इससे बनाई जाती है। ठीक है, ये आप चित्र में देख सकते हैं। इनकी जो पेंटिंग्स है वो भी काफ़ी फेमस होती है गोंड जनजाति द्वारा और ये इस तरह की पेंटिंग्स करते हैं जो कि आपको देश में इनकी प्रदर्शनी भी लगती है, आप कहीं पर भी देख के पहचान सकते हैं। गोंड स्वयं को गोंड की बजाय कोयतार कहलाना पसंद करते हैं। ठीक है भाई, स्वयं को कोयतार कहलाना पसंद करते हैं। इन्हें गोंड की बजाय स्वयं को कोयतार कहलाना पसंद है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है पर्वतवासी मनुष्य। ठीक है, गोंड जनजाति की मुख्य भाषा गोंडी है। इसके अलावा डोरली, हलवी, भरती भाषा भी ये लोग बोलते हैं, पर खास करके गोंडी भाषा ही इनमें प्रचलित होती है। गोंड जनजाति की प्रमुख उपजातियों की अगर बात करें तो अगरिया, प्रधान या प्रधान, ओझा, माड़िया, मुड़िया, नगारची, कोयला, भूतिस और सोहलास, ये इनकी प्रमुख उपजातियाँ हैं। अगरिया जाति है जो वो लोहे के कार्य करने के लिए काफ़ी फेमस होती है। लोहे से संबंधित कार्य अगरिया जनजाति करती है। प्रधान या प्रधान की अगर बात करें तो ये पूजा कर्मकांड के कार्य को गोंड जनजाति के अंतर्गत ही हैं और ये देखते हैं। ओझा झाड़ फूक करने वाले गोंड जनजाति के लोग होते हैं। कोयला भूतिस की अगर बात करें तो नाचने गाले गाने वाले ये गोंड जनजाति के लोग हैं। सोलहास की बात करें तो ये बढ़ईगिरी का काम करते हैं। ठीक है गाइस, गोंड जनजाति के प्रमुख त्योहारों की अगर बात करें तो प्रमुख त्योहार है इनके बकपंथ, बकपंथ है इनका प्रमुख त्योहार। जवारा है, मड़ई है, हरियाली अमावस्या, नवाखनी, छेरता आदि इनके प्रमुख त्योहार है। इसके अलावा इनकी अगर नृत्य की बात की जाए तो कर्मा, कर्मा आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, इस चित्र में देख सकते हैं। बिरहा का चित्र ये है और सेला का चित्र ये है। तीनों ही नृत्य इनमें काफ़ी प्रचलित है। इसके अलावा कहवा और बडोनी भी इनमें काफ़ी प्रचलित है। ठीक है गाइस, गोंड एक खेतीहार जनजाति और पारंपरिक रूप से दहिया खेती करती है। दहिया खेती वैसी खेती है जिसमें जंगल को जलाकर उसके राख से की जाने वाली खेती को दहिया खेती या कृषि कहते हैं। इनमें काफ़ी प्रचलित हैं। इनके अलग अलग जगह पर अलग नाम हो सकते हैं, पर सबसे प्रचलित नाम दहिया खेती ही है।
अब देख लेते हैं एग्जाम में संभावित प्रश्न या कौन से क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो गोंड जनजाति के प्रमुख नृत्य के बारे में थ्री मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है। गोंड जनजाति की उपजातियों के नाम पूछे जा सकते हैं। दहिया कृषि या दहिया क्या है पूछ सकते हैं। इन सभी के बारे में मैंने पीछे डिस्कस किया है। गोंड जनजाति की विवाह पद्धतियों के बारे में पूछ सकते हैं, इनकी प्रमुख विशेषता और समस्याएं। तो गाइज ये क्वेश्चन आपको आ सकते हैं। छोटे क्वेश्चंस को आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं, लिख सकते हैं, उनको हम चेक कर लेंगे। ठीक है गाइज। गाइज वीडियो लेक्चर अगर पसंद आ रहे हैं और इसी तरह के वीडियो और चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करिए। ठीक है गाइज, नेक्स्ट लेक्चर में हम MP जनरल स्टडीज संबंधित अन्य कई वीडियो अपलोड करेंगे, साथ ही ऐसे टॉपिक पर वीडियो बनाते रहेंगे। Thank you for watching.